हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं आपको कोशिका के बारे में बताऊंगा, मतलब cell. Cell होती क्या है? कोशिका जीवों के शरीर की सबसे छोटी और संरचनात्मक इकाई होती है, जिसे cell या कोशिका कहते हैं। कोशिका के अध्ययन को साइटोलॉजी कहते हैं। कोशिका का अंग्रेजी शब्द cell लैटिन भाषा के सेलुला शब्द से लिया गया है, जिसका अर्थ एक छोटा कमरा होता है। ऐसे जीव जिनका शरीर केवल एक ही कोशिका का बना होता है उसे एक कोशिकीय जीव कहते हैं। एक कोशिकीय जीव में केवल एक ही कोशिका सभी जैविक कार्य करती है। फॉर एग्जाम्पल अमीबा और पैरामीशियम। ऐसे जीव जिनका शरीर अनेक कोशिकाओं से मिलकर बना होता है उसे बहुकोशिकीय जीव कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल जैसे मनुष्य, कुत्ता, गुलाब, पौधा, आम का पेड़ आदि सभी बहुकोशिकीय जीव हैं। कोशिका की खोज सर्वप्रथम अंग्रेज के वैज्ञानिक रॉबर्ट हुक ने सन सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में की। सबसे छोटी कोशिका जीवाणु माइकोप्लाज्मा गैलिसेप्टिकम की है। सबसे लंबी कोशिका तंत्रिका तंत्र की कोशिका है और सबसे बड़ी कोशिका शुतुरमुर्ग के अंडे की कोशिका है। कोशिका सिद्धांत का प्रतिपादन सर्वप्रथम 1838 और उनचालीस ईस्वी में स्लाइडन और स्वान नामक दो वैज्ञानिकों ने किया था। कोशिका सिद्धांत की मुख्य बातें। नंबर एक, प्रत्येक जीव की उत्पत्ति एक कोशिका से होती है। नंबर दो, प्रत्येक जीव का शरीर एक या अनेक कोशिकाओं से मिलकर बना होता है। तीन नंबर पॉइंट, कोशिका का निर्माण जिस क्रिया से होता है उसमें केंद्रक मुख्य अभिकर्ता का होता है। cell दो प्रकार की होती है। नंबर एक प्रोकैरियोटिक cell, नंबर दो यूकैरियोटिक cell. नंबर एक प्रोकैरियोटिक cell, ऐसी कोशिकाएं जिनमें केंद्रक पदार्थ केंद्रक झिल्ली के बिना होता है उसे प्रोकैरियोटिक कोशिका कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल नील हरित शैवाल और जीवाणु। नंबर दो यूकैरियोटिक कोशिका, इन कोशिकाओं में दोहरी झिल्ली के आवरण यानी केंद्रक आवरण से घिरा हुआ संपुष्ट केंद्रक पाया जाता है। यूकैरियोटिक कोशिका कहलाती है। फॉर एग्जाम्पल पेड़ पौधे और जंतु। कोशिका के प्रमुख भाग हैं। नंबर एक कोशिका भित्ति, नंबर दो कोशिका झिल्ली, नंबर तीन तारककाय, नंबर चार अंतःप्रद्रव्यी जालिका, नंबर पाँच राइबोसोम, नंबर छः माइटोकॉन्ड्रिया, नंबर सात गोल्जी काय, नंबर आठ लाइसोसोम, नंबर नौ लवक, नंबर दस रसधानी, नंबर ग्यारह केंद्रक।
नंबर एक, कोशिका भित्ति, cell वॉल। नंबर एक पॉइंट, यह केवल पादप कोशिका में पाई जाती है। नंबर दो, यह सेलुलोज की बनी होती है। तीन नंबर पॉइंट, यह कोशिका को निश्चित आकृति एवं आकार बनाए रखने में सहायक होती है। दो नंबर पॉइंट, कोशिका झिल्ली मीन्स सेल मेम्ब्रेन। Point number एक, कोशिका के सभी अवयव एक झिल्ली के द्वारा घिरे रहते हैं। इस झिल्ली को कोशिका झिल्ली कहते हैं। यह अर्धपारगम्य झिल्ली होती है। अर्धपारगम्य झिल्ली का मतलब है जिसमें छोटे अणु अर्धपारगम्य झिल्ली को आसानी से पार कर जाते हैं और बड़े अणु इस झिल्ली को पार नहीं कर पाते। दो नंबर पॉइंट, इसका मुख्य कार्य कोशिका के अंदर जाने वाले एवं अंदर से बाहर आने वाले पदार्थों का निर्धारण करना है। तीन नंबर पॉइंट, तारककाय सेंट्रोसोम। इसकी खोज सर्वप्रथम बोबेरी ने की थी। दो नंबर पॉइंट, यह केवल जंतु कोशिका में पाया जाता है। तीन नंबर पॉइंट, तारककाय के अंदर एक या दो कण जैसी रचना होती है जिन्हें सेंट्रियोल कहते हैं। नंबर चार, समसूत्री विभाजन में यह ध्रुव का निर्माण करता है। विभाजन दो प्रकार का होता है, एक समसूत्री विभाजन, दूसरा अर्धसूत्री विभाजन। समसूत्री विभाजन में एक सेल से मतलब एक कोशिका से दो कोशिका का निर्माण होता है, जबकि अर्धसूत्री विभाजन से एक कोशिका से चार सेल का निर्माण होता है। चार नंबर पॉइंट, अंतःप्रद्रव्यी जालिका यानी एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, इसे ई आर भी कहते हैं। नंबर एक पॉइंट, एक ओर यह केंद्रक झिल्ली से व दूसरी ओर कोशिका झिल्ली से जुड़ी होती है। नंबर दो पॉइंट, इस जालिका के कुछ भागों पर किनारे किनारे पर छोटी छोटी कणिकाएं लगी होती है जिन्हें राइबोसोम कहते हैं, जैसे कि चित्र में दर्शाया गया है। तीन नंबर पॉइंट, अंतःप्रद्रव्यिका जालिका दो प्रकार की होती है, चिकनी अंतःप्रद्रव्यिका जालिका यानी स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, इनमें राइबोसोम नहीं होते, ये प्रोटीन संश्लेषण में भाग नहीं लेती। दूसरी अंतःप्रद्रव्यिका जालिका खुरदरी अंतःप्रद्रव्यिका जालिका यानी रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। नंबर एक पॉइंट, इनकी बाहरी सतह पर राइबोसोम लगे होते हैं और ये प्रोटीन संश्लेषण में भाग लेती हैं। अंतःप्रद्रव्यीय जालिका का मुख्य कार्य उन सभी वसाओं व प्रोटीनों का संश्लेषण करना है जो कि विभिन्न झिल्लियों जैसे कोशिका झिल्ली, केंद्रक झिल्ली आदि का निर्माण करते हैं। पाँच नंबर पॉइंट, राइबोसोम। नंबर एक पॉइंट, ये अति सूक्ष्म कोशिकांग है जो केवल इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप द्वारा देखे जा सकते हैं। गोल्जीकाय का आकार 140 एंगस्ट्रॉम से 160 एंगस्ट्रॉम होता है। नंबर दो पॉइंट, राइबोसोम की खोज तथा नामकरण जी ई पेलाडे ने 1955 में की।
यह राइबोन्यूक्लिक एसिड नामक अम्ल व प्रोटीन के बने होते हैं। यह प्रोटीन संश्लेषण के लिए उपयुक्त स्थान प्रदान करती है, अर्थात यह प्रोटीन का उत्पादन स्थल है, इसलिए इसे प्रोटीन की फैक्ट्री भी कहा जाता है। नंबर छः, माइटोकॉन्ड्रिया। यह कोशिका द्रव्य में पाई जाने वाली अनेक गोलाकार अथवा सूत्राकार रचनाएं होती है। इसकी खोज अल्टमैन ने 1890 ईस्वी में की थी और इसका श्रेय सी बेंडा ने सर्वप्रथम अठारह सौ सत्तानवे में माइटोकॉन्ड्रिया नाम दिया। माइटोकॉन्ड्रिया में डीएनए, एमआरएनए एवं राइबोसोम पाए जाते हैं, जिनकी सहायता से ये प्रोटीन संश्लेषण में सहायता करती हैं। माइटोकॉन्ड्रिया कोशिका का शक्ति गृह या पावर हाउस कहलाता है, क्योंकि इसमें ईंधन का चरणबद्ध ऑक्सीकरण होता है, जिसके फलस्वरूप रासायनिक ऊर्जा एटीपी मुक्त होती है। एटीपी की फुल फॉर्म है एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट। सात नंबर पॉइंट, गोल्जी काय या गोल्जी बॉडी। इसकी खोज अठारह सौ अट्ठानवे में केमिल गोल्जी नामक वैज्ञानिक ने की थी, इस कारण इसे गोल्जी काय नाम दिया गया। यह एक जालीनुमा नलिकाओं का पुटिकाओं से बना जटिल संगठन होता है, जो छोटी गोल पुटिकाओं से घिरा हुआ होता है। यदि कोई पदार्थ कोशिका से बाहर स्रावित होता है तो उस पदार्थ वाली पुटिकाएं उसे कोशिका झिल्ली के माध्यम से बाहर निकलवा देती हैं। इस प्रकार गोल्जी काय को हम कोशिका के अणुओं का यातायात प्रबंधक भी कह सकते हैं। आठ नंबर पॉइंट, लाइसोसोम। लाइसोसोम की खोज क्रिस्टियन डी डुए ने 1955 में की। दो नंबर पॉइंट, यह एकल झिल्ली युक्त गोल छोटी थैलीनुमा संरचना होती है। इसका सबसे प्रमुख कार्य बाहरी पदार्थों का भक्षण एवं पाचन करना है। लाइसोसोम में लगभग 40 प्रकार के जल अपघटनीय एंजाइम भरे होते हैं। नेक्स्ट पॉइंट, इसे आत्मघाती थैली या सुसाइड बैग भी कहा जाता है। नंबर नौ पॉइंट, लवक मीन्स प्लास्टिड। यह पादप कोशिकाओं में पाए जाते हैं। यह तीन प्रकार का होता है। नंबर एक हरित लवक, नंबर दो अवर्णी लवक, नंबर तीन वर्णी लवक। नंबर एक हरित लवक मीन्स क्लोरोप्लास्ट। यह हरे रंग का होता है क्योंकि इसके अंदर एक हरे रंग का पदार्थ पर्णहरित होता है। इसी की सहायता से पौधा प्रकाश संश्लेषण करता है और भोजन बनाता है, इसलिए हरित लवक को पादप कोशिका का रसोई कहते हैं। नंबर दो अवर्णी लवक ल्यूकोप्लास्ट। यह रंगहीन लवक है।
यह पौधे के उन भागों की कोशिकाओं में पाया जाता है जो सूर्य के प्रकाश से वंचित होते हैं, जैसे कि जड़ों में, भूमिगत तनों आदि में। ये भोज्य पदार्थ का संग्रहण करने वाला लवक है। नंबर तीन पॉइंट, वर्णी लवक क्रोमोप्लास्ट। यह रंगीन लवक होते हैं जो प्राय लाल, पीले, नारंगी रंग के होते हैं। ये पौधे के रंगीन भाग जैसे पुष्प, फलभित्ति, बीज आदि में पाए जाते हैं। वर्णी लवक के अन्य उदाहरण जैसे टमाटर में लाइकोपेन, गाजर में कैरोटीन, चुकंदर में बीटानिन। टमाटर में लाइकोपेन के कारण ही टमाटर का रंग लाल होता है, सेम यही गाजर में होता है। नंबर दस, रसगानी वैक्यूल्स। यह कोशिका की निर्जीव रचना है। इसमें तरल पदार्थ भरा होता है। जंतु कोशिका में अनेक व बहुत छोटी होती हैं, परंतु पादप कोशिकाओं में प्राय बहुत बड़ी और केंद्रक में स्थित रसगानी होती है। रसगानियों का कोशिका का भंडार भी कहते हैं क्योंकि इसमें अनेक खनिज लवण, शर्कराएं, कार्बनिक अम्ल, ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड, विभिन्न रंग तथा अपशिष्ट पदार्थों घुले रहते हैं। नंबर ग्यारह, न्यूक्लियस मतलब केंद्रक। कोशिका के मध्य में एक रचना होती है जिसे केंद्रक कहते हैं। यह कोशिका का सबसे प्रमुख अंग होता है क्योंकि यह एक तरह से कोशिका के प्रबंधक के रूप में कार्य करता है। इसकी खोज सर्वप्रथम 1831 में रॉबर्ट ब्राउन ने की थी। रासायनिक रूप से केंद्रक 70% प्रोटीन का और 10% डीएनए और 2 से 3 परसेंट आर ए तथा 3 से 5 परसेंट लिपिड से बनी होती है। इसमें केंद्रक रस या केंद्रक द्रव्य, केंद्रक आवरण, क्रोमेटिन तथा केंद्रिका पाई जाती है। यह आनुवंशिकता का वाहक होता है। इसमें जनन के लिए, उपापचय परिवर्तन के लिए तथा जीवधारियों के व्यवहार के लिए आनुवंशिक सूचनाएं उपस्थित होती हैं। ये प्रोकैरियोटिक एवं यूकैरियोटिक कोशिकाओं में अंतर है जो कि सारणी में निम्न प्रकार से दर्शाए गए हैं। यह पादप कोशिका एवं जंतु कोशिकाओं में अंतर है जो कि सारणी में निम्न प्रकार से दर्शाए गए हैं। Thanks for watching my video. अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब और कमेंट ज़रूर कीजिए। Thank you.